हम खाटू शाम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं शीस के दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार करमगतों का उद्धार ये खाटू की सरकार करमगतों का उद्धार भारत वर्स में एक प्रदेश है भगतों राजस्था सीकर जिले में बना हुआ है इनका पावंधा दूर दूर से भक्त यहां दर्सन को आते हैं मुहमागी सब अपनी मुरादे इनसे पाते हैं शाम धड़ी कहता कोई इनको तीन बाड़ धारी स्री कृष्ण जी के ही ये कहलाते हैं ओतारी क्यूंकि इन्हों ने स्री कृष्ण को सीस का दान दिया खुद भगवान ने इनको तो है ये वरदान दिया शाम के नाम से इसलिए ये पूजे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीश के दाने खाटू वाले शाम कहते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उद्धा ये खाटू का सरकार कर भगतों का उद्धा खाटू शाम की यूतों वगतों कथा बड़ी प्राची धर्म युत्ध हुआ कुरू छेत्र में है पांडों काली धिम हिडिमबा दोनों ने आपस में व्याह रचाया वीर घटोत कच नाम का पुत्र फिर तोन होने पाया वीर घटोत कच की ही बन कर आये ये संता मात पिता ने सुभ मुहूरत में दिया बरभरिगना बरबरिक भी अपने पिता सम हुए बड़े बलवा करके कठिन तप देवी मा से तीन लिये है बा ऐसे बार जुलक्ष भेद वापिस आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिसक दानी खाटू वाले स्याम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार तरभगतों का उधा ये खाटू की सरकार तरभगतों का उधा कौरों पांडों की सेना जब सामने आन खडी देखूंगा युध बरबरीक की इच्छा बड़ी हुई युद्ध देखने की मंसा से वो है चले आए अपने तुनीर में तीन बाड भी संग में वो लाए कृष्णा जी ने देखा कौन योधा आया है ना कोई से ना तीन बाड बस साथ मिलाया है कृष्णा जी फिर उस योधा का भेद जानने आये वीर पुरुस तुम कौन हो मुझको इतना दियो बताए अपना पर चैबर बरिक फिर उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं चीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार तर भगतों का उल्धा ये खाटू की सरकार तर भगतों का उल्धा कहने लग वैसे तो मैं ये युद्ध देखने आया पड़े जरूरत ही सी लिए संग तीन बाड मैं लाया कृष्णा जी लग पूछन किसका साथ निभाओगे तीन बाड से युद्ध भला कैसे कर पाओगे बर बर कहिन बाडों पर करना न संका एक बाड से भेदू लक्ष तुम कह दो जिनका इक पीपल के पास में फिर तो कृष्णा जी आये बोले के इसके पत्तों को भेदिक दो दिख लाये एक पत्ता वो अपने पाओं तले दबाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर्मगतों का उल्धा ये खाटू की सरकार कर्मगतों का उल्धा बर बर इक ने छोड़ा बाड फिर जप करके एक मंतर सारे पीपल के पत्तों का आया वो बाद कर्या क्रिश्ना जी के पाओं में जैसे ही बाड आया बर बर इक ने क्रिश्ना जी को फिर है चेताया है ब्राम हण तू इस पत्ते से लो अब पाओं हटा बर बर इक के बाड ने तो पत्ता भी भेद दिया क्रिश्ना जी बोले युद्धा हो आप तो बड़े महान मैं हू निरधन ब्रामन कुछ मुझे को दे दो तुम दान दान शीष का बर बर इक सफिर वो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीष के दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उता अपना असली रूप है फिर तो किश्मा जी ने दिखाया लेकिन अब तो बर बरीक भी वचनों में घिर आया बोले दान शीष का भगवन मैं तो कर दूँगा लेकिन इच्छा है मेरी युध पूरा देखूंगा अपने वचन को बर बरीक ने पूरा फिर तो किया फागुन सुकले द्वादसी को सीस कदान दिया क्रिश्ना जी ने खुस होकर फिर दिया उन्हें वरदान मेरे नाम से होगा पूजन अमर रहे तिरा ना शीष के दानी इसलिए तो ये कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीष के दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं उम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उद्धा ये खाटू की सरकार कर भगतों का उद्धा किन्पू महभारत का युद्ध था उसने देखना चाहा उचय स्थान पे कृष्णा जी ने उनका सीस बधाया फिर तो दोनों से नाओं में युद्ध हुआ भारी रहा देखता बरबरीक सबको बारी बारी अठारा दिनों तक कुरुक छेत्र में युद्ध है गोर हुआ हुई अधर्मक विजय धर्मका फिर से जीत हुआ विजय हुए है पांड़ा वो तो जीत का जशन मनाए बरबर क्या देखा तुमने फिर तो पूछने आए देख क्रिशना जी को बरबरिक फिर मुसकाते हैं पांबन कथा सुनाते हैं सिशिक दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू के सरकार कर भगतों का उतार ये खाटू के सरकार कर भगतों का उतार कहें युधिष्टिर ये युध तो है मैंने जितवाया भीम कहें मेरी गदा के आगे कोई टिक ना पाया अरजुन बोले कौन भला है मुझे साधन धारी नकुल सहतेव करें बडाई खुद की बारी-बारी सुनकर बोले बरबरिक मैंने सब देखा है करते हो अभिमान जो खुद पर वो सब मिध्या है इस युध में बस कृष्णा जी का चला सुदर संचकर काली रूप में द्रोपदी को देखा मैंने भरते खपर इतना सुनकर पंडो सारे चुप हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उधार हुआ अहम पंडवों को बरबरीक ने मीटाया ये खाटू की सरकार कर भगतों का उधार हुआ अहम पंडवों को बरबरीक ने मीटाया क्रिश्ना जी ने खुश होकर अपनाय उतार बताया नीले घोडे पर सवार होकर ये आये थे नीले घोडे वाले ये इसलिए कहाय थे बोले क्रिश्ना कल युग में होगा तेरा वार अपने भगतों के सब दुख पल में कर दोगी ना खाटू नगरी में होगा बड़ा पावन तेरा अधा मेरे नाम से भक्त तुम्हें बोलेंगे खाटू शाम इसलिए मेरे बाबा खाटू शाम कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शिशिक दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार तर्मगतों का उद्धा आज भिदर सन को लगती भगतों की भीड़ अपार मनों कामना पूरण करते खाटू की सरकार शाम धड़ी अपने भगतों में खुसिया रहे हैं बाट ये चाहे तो निर्धन के भी लग जाते हैं ठाट हंस राज रिल हं तिर दर पे सीश जुकाता है डीयस पाल बड़ी स्रत्धा से महिमा तेरी गाता है फाज सुरेस को हे बाबा देना इतना वर्दान करता रहूं गुड़ गाने सदा बस इतना हो जाएगा मूरक ग्यानी बन जाएगर आप जो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरका कर भगतों का उल्था